सिर्फ कुछ ही हैं जो जिम्मेदारी से डंके की चोट पर बोलते हैं। मरने वाले 288 और जिम्मेदार शून्य, जीरो। और कुछ बचे हैं जो अब भी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म कर ढूंढ लाते हैं सरकार को खामियों के बारे में पहले से चेताया गया था या नहीं। द हिंदू ने छापा है सीएजी की 2022 में भारतीय रेलवे में डिरेलमेंट्स पर ध्यान खींची गई वो रिपोर्ट। कई खामियां बताई गई थी और कई सुझाव भी दिए गए थे दुरुस्त करने के लिए। बड़ी बात यह है कि सीएजी ने साल 2022 में ही सरकार को बता दिया था कि जितने भी निरीक्षण यानी इंस्पेक्शन किए गए थे उन सब में 30 से 100 फीसदी तक की अलग-अलग कारणों से कमियां देखी गई थी। और इस पर आगे और विस्तार से मैं बात करूंगी, लेकिन उससे पहले आप देखिए, जब से ट्रेन हादसा हुआ है तब से मैं ऐसे ऐसे घटिया घिनौने ट्वीट्स देख रही हूं जो पत्रकारिता तो कतई नहीं है। हाँ, इंसानियत कैसे शर्मसार खुद इंसान करते हैं उसका जीता जागता प्रमाण वो जरूर है। आगे जो मैं आपको बताने जा रही हूं वो सुनना मुश्किल होगा, पर उनके लिए जिनके अंदर दिल है, इंसानियत है, और इससे आपको पता चलेगा इंसानी जान की परवाह ना करने वाला ये पूरा इकोसिस्टम आखिर कैसे काम करता है। तो सुनिए, आप हैरान रह जाएंगे, पर सच में ऐसे सवाल सोशल मीडिया और मीडिया पर आईटी सेल और उसके पे रोल पर काम करने वाले एंकर, संपादक अपने पद का दुरुपयोग कर उठा रहे हैं। तो पहले इन्होंने नैरेटिव फैलाना शुरू किया कि आखिर रेल मंत्री इस्तीफा क्यों दे, क्या जरूरत है, बल्कि ऐसे समय पर तो उन्हें और भी ज्यादा काम करना चाहिए। ऊपर से पहुंचाया ये टूल किट एक साथ काम करने लगा। फैलाया जा रहा इनका अगला नैरेटिव मैं आपको बताती हूं। कवच सेफ्टी सिस्टम, उसके बारे में बात करना बंद करो, वो तो इस ट्रैक पर था ही नहीं, तो किसी की गलती नहीं है, अपने फैक्ट चेक करो। अगला सवाल सुनिए जिससे शायद समझदार इंसानों को गुस्सा भी आ जाए। ट्रेन हादसे तो दूसरे देशों में भी होते रहते हैं, ऐसी दुर्घटनाएं तो दुनिया भर में होती रहती हैं, इसे इतना बड़ा मुद्दा बनाने की जरूरत नहीं है। सीरियसली ये बात कही गई। और ये कहते कहते मैं आपको मौत का आंकड़ा दिखा रही हूं। हो सकता है इस वक्त मुझे वो भी देख रहे हों, सुन रहे हों, जिन्होंने किसी अपने को इस हादसे में खोया है। मैं जानती हूं आप पर इस वक्त क्या बीत रही होगी, और इसीलिए ये बातें बताना सबको बेहद जरूरी है। तस्वीर तो मैं दिखा भी नहीं सकती, लेकिन मौत का ये आंकड़ा तो आप देख सकते हैं। ये सब इंसानों के आंकड़े हैं और ये इनके लिए बड़ी बात नहीं है। अगला नैरेटिव जो फैलाया जा रहा है, इसके लिए विपक्ष जिम्मेदार है। राहुल गांधी हमेशा भारत से बाहर क्यों रहते हैं जब भी कोई बड़ा हादसा होता है तब? अच्छा, आखिरी बार जब मैंने चेक किया था तो मुझे ये जानकारी मिली थी कि देश के प्रधानमंत्री राहुल गांधी नहीं है। यहां तक कि एमपी हैं भी कि नहीं, उसकी लड़ाई भी वो कोर्ट में लड़ रहे हैं। और जिस वक्त ये हादसा हुआ उस वक्त इस घटिया फेक फैक्ट्री का मुखिया देश को बताने पर तुला हुआ था कि कैसे मोदी आने वाले कुछ दिनों में अमेरिका में होंगे और ऐसी सभा को संबोधित करेंगे जो बहुत कम ही हो पाता है। प्राथमिकता देखिए आप उनकी, जिनकी जिम्मेदारी और जवाबदेही होनी चाहिए थी।
पर वहीं हाल ही में हमने मणिपुर को भी जलते देखा है। देश के प्रधानमंत्री तब चुनाव प्रचार में बिजी थे, उनके चाणक्य गृह मंत्री होते हुए भी चुनावों को संभालने में ज्यादा बिजी थे। चुनाव खत्म होने के बाद भी उन्होंने तुरंत मणिपुर जाना जरूरी नहीं समझा। वो सेंगोल और नई संसद की बिल्डिंग पर पूरा प्रचार प्रसार जब कर चुके थे, उसके बाद ही जलते मणिपुर का नंबर आ पाया। पीएम तो अब भी वहां नहीं गए। रेल मंत्री इन्हीं लोगों के हैं क्योंकि सरकार इनकी है। तो आपको क्यों लगता है कि रेल हादसे पर यह जिम्मेदारी से बचने की कोशिश नहीं करेंगे, जैसा अक्सर किया करते हैं? अब सुनिए अगला नैरेटिव जो फैलाया जा रहा है, वो ये कि बाकी सभी नेता लोग इस हादसे की जगह पर क्यों पहुंच रहे हैं, कुछ तो गड़बड़ है, कोई तो षड्यंत्र है इसके पीछे, पर आएगा तो मोदी ही। मतलब एक तरफ इन्हें राहुल गांधी भारत में चाहिए, जो पीएम तो दूर एमपी के डिस्क्वालिफिकेशन का केस तक लड़ रहे हैं, और वो भारत में होते भी तो क्या कर पाते, क्योंकि दुर्घटना की साइट पर जाते तो भी उन्हें गुनहगार ही साबित करते, जैसा कि बाकियों के साथ आप लोग कर रहे हैं। अगला फैलाया नैरेटिव तो इनका ऐसा है जो मैं अब तक सोच रही थी कि आया क्यों नहीं, और सोचते सोचते ही देखिए आ गया। देखो देखो, रेलवे साइट के बगल में मस्जिद है, आपको पता ही है उसका क्या मतलब हुआ, और आपका ध्यान आतंक की साजिश की तरफ इस बेहुदा बात से खींचा गया। किसी भी धार्मिक स्थल को अपने प्रोपेगेंडा का हिस्सा बनाना कितना घिनौना है, ये मुझे बोलते हुए ही महसूस हो रहा है और शर्म आ रही है। और वैसे मस्जिद नहीं, इस्कॉन मंदिर था, पर किसी मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, गुरुद्वारे को ऐसा बेशर्मी भरा नैरेटिव फैलाने के लिए इस्तेमाल करने के लिए किसी को बेहद ही घटिया होना पड़ेगा। इनका अगला फैलाया झूठ आरक्षण पर फूटा। कहा यही होता है जब आप आरक्षित श्रेणी के कम समझ वाले लोगों को रेलवे में नौकरी दे देते हो। अब भुगतो। ये वो लोग हैं जो दलित राष्ट्रपति बनाकर, आदिवासी राष्ट्रपति बनाकर वाहवाही लूटने वालों के समर्थक हैं। ओबीसी के अपमान का मुद्दा बनाकर राहुल गांधी के खिलाफ पूरी राजनीति कर चुके हैं। वोट लेने के लिए दलितों के पैर भी धो धोकर पीते हैं। जी हां, पहचान लीजिए इन्हें। संसद का उद्घाटन उसके बाद भी यूं कराते हैं और अब 288 लोगों की मौत पर आरक्षण को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। और शायद आप में से कई लोग इनकी इस बकवास को मान भी जाएंगे। कौन-कौन लोग शामिल थे क्या ये पता चल गया आपको? पर नहीं, उनकी जाति पहले पता चल गई है ना। ध्यान से देखेंगे तो इस घटना के दौरान इनके फैलाए सभी झूठ, इनके राजनीतिक लाभ और जो ये हमेशा से चाहते हैं उसके इर्द गिर्द ही होंगे। अगली बकवास भी कुछ ऐसी ही है। जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर तो लगातार हर साल आपके सामने एक सांप्रदायिकता से भरा शिगूफा ये लोग छोड़ ही देते हैं और उसी तरह 288 लोगों की मौत का कारण बता दिया है ओवर पॉपुलेशन, यानी भारत की जनसंख्या विस्फोट। और कहना शुरू किया कि यही दिक्कत है, कुछ ज्यादा ही लोग हैं और इनमें से कुछ मर जाते हैं जब भीड़ होती है। कितनी कैजुअल सी बात लगती है ना इन लोगों को ये। तो फिर वो कौन थे जो नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए अतीत में एक हादसा होते ही इस्तीफा दे देते थे?
उसके बाद थैंक यू मोदी जी की ही तर्ज पर आपको एहसान जैसे जताएंगे कि देखो पीएम मोदी इतनी कड़ी धूप में साइट पर पहुंच गए और यही है ग्रेट लीडर की निशानी। ऐसे समय पर तो हमें इनकी और भी ज्यादा जरूरत है। जवाब कौन मांगेगा? शायद वो 288 लोग जो अब सवाल पूछने के लिए जिंदा नहीं है, क्योंकि जो जिंदा हैं और पूछ सकते हैं वो मुर्दा बने घूम रहे हैं। जैसे प्रधानमंत्री कोई महल में रहने वाले भगवान हों जो धूप में निकलकर हम पर कितना एहसान कर रहे हैं। और हाँ, ये तो मत ही भूलना, सबसे बड़ा नैरेटिव, हमारे मोदी जी को अकेला छोड़ दो, उनकी गलती नहीं है, जो कुछ हुआ उसमें उनकी गलती बिल्कुल नहीं है। हाँ, उनकी गलती तो कभी नहीं होती है, सब गलती तो। अब क्या ये सब सुनकर या इनमें से किसी भी एक फैलाए नैरेटिव ने आपको गुस्सा दिलाया? अगर दिलाया तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपका ये गुस्सा उम्मीद जताता है कि मैं जिंदा लाशों से तो बात नहीं कर रही हूं। ये सब आपके दिमाग में अनर्गल बातें और शक पैदा करने के लिए होती हैं। सबसे बड़ा सवाल कि इतिहास का सबसे बड़ा रेल हादसा कैसे हुआ, किसकी गलती से हुआ, कौन जिम्मेदार है, जैसे तमाम अहम सवालों से आपका ध्यान भटकाकर गुनहगारों को बचाने के लिए किया जाता है। 288 लोग मारे गए, इस पर भी अभी सवाल और जवाबदेही नहीं मांगी जाएगी तो कब मांगी जाएगी? आपको भटकना नहीं है, ये तीन सवाल पूछते रहना है। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, कौन है इसका जिम्मेदार? वहीं कांग्रेस लीडर शक्ति सिंह गोहिल का आरोप है ओडिशा ट्रिपल ट्रेन एक्सीडेंट पर, ये खबर देखिए, on February 9th a senior railway official wrote in a report that there is need to maintain the interlocking system of signals, but the government didn't take cognizance of the report. वहीं रेलवे बोर्ड के ऑपरेशन और बिजनेस डेवलपमेंट के सदस्य जया वर्मा सिन्हा ने माना है, खबर देखिए एएनआई के हवाले से, according to the preliminary findings there has been some issue with the signalling, we are still waiting for the detailed report from the commissioner of railway safety. आगे वो कहती हैं, only Coromandel Express met with an accident, the train was at a speed of around 128 kilometre per hour. अब ट्रेन तो आपस में टकराती हैं तो एक्सीडेंट सबका ही होता है। बहरहाल राजदीप सरदेसाई ने ट्वीट कर सवाल उठाया है और जिसके बारे में मैंने शुरुआत में भी जिक्र किया था। Story that caught the eye, CAG report in December on rail derailments flagged off 24 shortcomings. A February letter warned of possible signalling failures. Accountability must be fixed. अब ये खबर हिंदू के हवाले से है। उन्होंने जिस खबर का हवाला दिया है वो द हिंदू की रिपोर्ट है। CAG's 2022 report on derailments in Indian Railways flagged multiple shortcomings. आगे उसमें लिखा हुआ है, the auditors found that there were shortfalls ranging from 30 to 100% in inspections by track recording cars and idling of track machines owing to various reasons.
द हिंदू की इस रिपोर्ट में बताया गया है कि सीएजी की तरफ से खामियां बताए जाने के बाद उपाय भी बताए गए थे और कहा गया था, suggestion to ensure strict adherence to the scheduled timelines for conducting and finalising accident inquiries. ये सब कुछ हुआ, सब कुछ सामने था, उसके बावजूद लापरवाही हुई। लेकिन लापरवाही किसने की, क्यों हुई, ये सवाल पूछने का अधिकार देश को है ही नहीं।